दोस्तो श्वागत है आप सभी लोगों का राजस्तान एकेडमी पर मैं परविंट सिंग आप सभी लोगों के साथ में जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं लगातार पसू परीचर भरती परतियों की प्रिक्षा के लिए साइंस की क्लासेश लेकर के आ रहा हूँ और आप सभी लोगों के लिए जो एक लास्ट क्लास से खुसकबरी आप लोगों तक पहुच चुकी है कि हमने मैथमेटिक्स की क्लासेश भी आप लोगों के लिए सुरू कर दी है तो आप सभी लोग जो है मैथमेटिक्स और साइंस के लिए राजस्तान एकेडमी सिरोई चैनल को सब्सक्राइब कर सकते है और अपने दोस्तों को शेयर कर सकते है इस लेवल का कंटेंट आप लोगों को पढ़ाया जाएगा कि आपका एक भी कोशन बार नहीं जाए आप चाहे तो हमारे LDC के क्लास के कंटेंट को देख करके ये पता लगा सकते है कि किस लेवल का कॉलिटी कंटेंट आप लोगों को साइंस और मैच के अंदर मिलने वाला है और आप लोगों को बता दू कि बड़ी खुसकबरी की बात आप लोगों के लिए ये है कि ये पूरा का पूरा बैच आप लोगों को निसूल का हमारे यूटूब चैनल पर मिलने वाला है वो भी एकदम करम वाईज और लगातार मिलने वाला है आपकी भरती परतियों की प्रिक्सा तक हम बात कर रहे थे साइन्स के अंतरगत तीन भाग होते हैं एक होता है भौतिक विज्ञान एक है रासाइनि कर दिया है अब वर्क पावर एनरजी टॉपिक जिसके अंतरगत में वर्क और एनरजी यानि की कारे और उर्जा जो है उनकी डेफिनेशन्स उनके मात्रक वो अदिश रासी है सदीश रासी है और उनकी डेफिनेशन्स वगएरा समझा चुका था आज हम पढ़ने वाले हैं उर्जा के अलग-अलग रुपांतरन करने वाले उपकरणों के बारे में और उर्जा स्रक्षन का दियम क्या है उसके बारे में और इसके बाद में आगे अपन पढ़ेंगे सक्ति के बारे में यानि पावर के बारे में आप सभी लोग अपने हतियार निकाल लीजिए कॉप लोग अपनी कॉपी में हेडिंग डाल दीजिए उर्जा सरंक्षन का नियम हेडिंग डालेंगे उर्जा सरंक्षन का नियम एनर्जी कंजर्वेशन लोग यह क्या कहता है एनर्जी कंजर्वेशन लोग या उर्जा सरंक्षन का नियम यह कहता है कि उर्जा केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदली जा सकती है या फिर जो है आप क्या कर सकते हो इसको केवल और केवल मेरे से किसी और मैं किसी और से किसी और मैं ट्रांस्फर कर सकते हो लेकिन उर्जा को ना तो आप नश्ट कर सकते हो और ना ही उर्जा को आप उत्पन कर सकते हो यानि उर्जा का निर्मान भी आप नहीं कर सकते तो उजा सरक्षन का निएम क्या कयता है कि उजा जो है वो एक रूप से दूसरे रूप में यानि मालो ये A था یہ कोई B है ये C है ये कोई D है ठीक है ये चार अलग-अलग रूप है उजा उजा के तो आप A से B में जा सकते हो B से C में जा सकते हो कि ये D जो है इसको नश्ट कर दू तो ये possible नहीं है ये D हमेशा इदर ही रहेगा यही है उर्जा सरक्षन का नियम समझ में आ गई बात clear है चलिए तो अब इसकी जो definition है वो लिख लीजिए आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और definition याद रखना जरूरी है क्योंकि आप स उर्जा सरक्षन का नियम है और statement आ सकते है चार तो उसमें टिक करके आना कि उर्जा न तो नश्ट की जा सकती है नहीं उत्य सर्जित की जा सकती है या उत्वन की जा सकती ठीक चलिए तो आईए बहतर सिसाम के साथ में आपके सपनों को साकार करने के लिए लिए लिखना कि उर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्टित यानि कि चेंज, ट्रांसफर, परिवर्टित, कर सकते हैं, लेकिन, लेकिन न तो उर्जा उत्पन की जा सकती हैं, ना तो हम उर्जा को उत्पन कर सकते हैं, नहीं, नहीं, नश्ट की जा सकती, नहीं, नश्ट की जा सकती हैं, हैं, किलियर, यहीं है एनर्जी कंजर्वेशन लौ उर्जा सरंक्षन का नियम, ठीक है, इसको लिख लेंगे, और फिर अपना आगे बढ़ते हैं, और इसका एक बहुत ही बढ़िया सा उधारण, आपको लिल्ली और जयपूर के अंदर चलने वाली मेट्रो ट्रेंस, जो है उनके अंदर मिल सकता है, तो लिखेगा इसका उधारण, क्योंकि आपको पता है दैनिक विज्ञान है, तो basically दैनिक विज्ञान यानि कि आपका दैनिक जीवन के अंदर, जहां जहां पर विज्ञान का उप्योग होता है, उससे related question पूछे जाएंगे, अब देली मेट्रो जो है, जैपूर मेट्रो जो है, वो दैनिक जीवन में ही तो काम आती है, है ना, इसलिए, तो लिखेंगे कि दिल्ली मेट्रो में, दिल्ली मेट्रो में, उप्योग किये जाने वाले, उप्योग किये जाने वाले, उप्योग किये जाने वाले, ब्रेकिंग सिस्टम, यानि उसको रोकने के लिए जो ब्रेक है, वो ब्रेकिंग सिस्टम जो है, उसके अंदर पूरा, ब्रेकिंग system वैसे सुद्ध हिंदी में तो अपन कहेंगे गती अवरोधक निकाए ब्रेकिंग system को हिंदी में क्या कहते है गती अवरोधक निकाए यानि कि गती का अवरोध करने वाला system यानि गती को रोकने वाला system तो breaking system breaking system द्वारा ब्रेक लगने ब्रेक लगने के दौरान लगने के दौरान train की train की train की train की train की गतीज उर्जा यानि काइनेटिक एनरजी को कनवर्टर इनवर्टर मसीन की साइटा से कनवर्टर यानि जो कनवर्ट करने वाला कनवर्टर और इनवर्टर system आगको पताई है क्या करता है एनरजी देता है तो कनवर्टर इनवर्टर मसीन की साइटा से मसीन की साइटा से कनवर्टर इनवर्टर मसीन की साइटा से विदूत उर्जा में परिवर्टित करके उनहां उप्योग में लाया जाता है समझ में आ गई बात तो किस परकार से आप देख रहे होंगे कि हम जो है एक दिल्ली मेट्रो जो चल रही ट्रेन है उसको जैसे ही प्रेकिंग सिस्टम से अपन रोकेंगे तो रोकने के दोरान जब रोकते है तो ब्रेक मारते ही रुखेगी आपको पता ही है कि यह जो मेट्रो ट्रेंस है वो तो रुख जाती है थोड़ा सा चल दी बाकी ट्रेंस के कंपेरिजन में तो वो जब चलने के दोरान जो गती जूर्जा उसके अंदर थी काइनेटिक एनरजी थी उस गती जूर्जा को उसके अंदर लगे हुए कंवर्टर इंवर्टर मसीन की साहिता से क्या किया जाता है कि गती जूर्जा को विदू तूर्जा में बचला जाता है और उस विदू उर्जा का उपयोग जो है उन्हां किया जाता है किसको चलाने में इसी दियली मेटरो या दिली जहाँ भी मेटरो चल रही है उस मेटरो को चलाने के लिए समझ में आ गई बात तो आप अब जो है ये समझ गए होंगे कि उर्जा सरंग्षन का नियम energy conservation law क्या कहता है और यहाँ जो है आपके daily life में कैसे अपन use में लाते है फिलियर अब जो है यहाँ पर एक बड़ाया कि converter inverter machine यह क्या कर रहा है कि गतीज उर्जा को विदूद उर्जा में बदल रहा है तो ऐसे ही बहुत सारे अलग-अलग उपकरण है जो क्या करते हैं कि एक उ जो है विदूद सेल का नाम सुना होगा सेल तो देखाई होगा घर पे remote है अगर टीवी का या फिर जो है कोई आपके घर पर माल लीजिए कोई battery वगरा है तो उसके अंदर सेल लगे हुए रहते हैं वो सेल क्या करते हैं बेसिकली उन सेल के अंदर जो है आपके रासाइनी क उर्जा विदूद उर्जा के अंदर बदलती है क्या होती है रासाइनी कुर्जा जो है वो विदूद उर्जा के अंदर बदलती है समझ में आ गई बात चलिए तो अब आप लिखेंगे क्या लिखेंगे तो अब लिखिएगा कि उर्जा रूपांत्रित करने वाले उपकर heading डालेंगे उर्जा रुपांत्रित यानि कि transfer एक दूसरे से form convert करने वाले transformation करने वाले उर्जा रुपांत्रित करने वाले उपकरण ठीक है तो वो instruments जो क्या करेंगे एक energy form को किसी और energy form के अंदर converter करेंगे चलिए बात करते हैं सबसे पहला point अपने पास में आता है कौन सा तो solar cell कौन सा solar cell अभी यह solar cell क्या करता है आपको पता ही होगा कि अभी सरकार जो है चाहे वो राज़़श्टान सरकार हो चाहे केंदर की सरकार हो चाहे किसी और राज़़ी की सरकार हो वो ज़्यादा फोकुस कर रही है कि जो सोर उर्जा है उसका ज़्यादा से ज़्यादा उप्योग किया जाए और राजस्तान के अंदर तो सोर उर्जा की सरवादिक संबावनाएं है तो कि यहाँ पर सरवादिक आप लोग जानते है कि सूरी की जो किरने है वो जैसलमेर वाल हम ये कह सकते हैं possibilities है कि अपन जो है सोर उर्जा पर पूरा राज्य निर्दारी दिर्बर करवा देवें यानि अपने को जो है ये फिर विदूत उर्जा की जरूत ही नहीं पड़ेगी सोर उर्जा से ही पूरे राज्य में विदूत उपलब्त करवाई जा सकती है इतनी ज़्यादा possibilities है राजिस्तान एक ऐसा राज्य है जहां पवन उर्जा के भी जो है बहुत ज़्यादा इसकोप है तो तीरे दीरे अब भी आप देख रहे होंगे कि सरकारे जो है सोलर उर्जा की और ज़्यादा फोकस कर रही है क्यों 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 सोलर उर्जा है वो आती है सीधे सीधे फ्री ओप कोश्ट कहां से सूर्य से और फिर उस उर्जा को अपन क्या करते हैं यह जो अपने solar cell होते हैं solar cooker होते हैं उनकी help से विदू दूर्जा में या फिर अपने उस्मा उर्जा में बदल करके अपन जो है क्या कर सकते हैं अपने खाना बना सकते हैं solar cooker की help से तो solar cell की help से जो है विदू दूर्जा बना सकते हैं और फिर उस विदू दूर्जा का उपयो अपने घर पर देनिक जीवन में कर सकते हैं। आप सबी लोग जानते हैं कि अभी कुछ ही 2-4-5 साल पहले कई ओफिसों के उपर अभी क्या किया गया था सोलर सेटप लगा दिये गए हैं। उन सोलर सेटप की साहिता से ही पंचाय समिती वगरा हो या पंचायते हो वहाँ पर क जानते हैं सिरोई का रहने वाला हूँ और सिरोई में ही एक अक्साय संचालित होती है। यहाँ पर एक बहुत बड़ी संस्ता है परमा कुमारी वो जो है बहुत बड़ी लेवल पर सोलर सेल का या सोलर उर्जा का बहुत जादा उपयोग करते हैं। वहाँ पर लगबग 10-15 हचा लोगों का खाना केवल और केवल सोर उर्जा के उपयोग से जो है बनना पॉसिबल है। तो यह सोचिए कि जब एक संस्ता में इतना बड़ा लेवल पर काम किया जा सकता है तो क्यों ना जो है हम भी अगर अपने घर पर छतों पर सोर उर्जा का पुरा पैनल लगा दे वे और बतादू कि जालोर है जैसल मेर है बाइड मेर बिकानेर ऐसे हिलाके में तो सोलर सेल का बहुट ज़्यादा इसको अपे बहुत ज़्यादा जो है वह पर इसका उपिए किया जा सकता है और इस विदूत उर्जा को कमी है जो कोईले की कमी है उससे अपन निपट सकते है तो solar cell की बात करें तो ये क्या करता है सोर उर्जा को सोर उर्जा को सोर उर्जा को विदूत उर्जा विदूत उर्जा में ठीक है अब मैं पूरा नहीं लिखूंगा बदलता है बार बार इसलिए याद रख लेना कि सोर उर्जा को विदू तुर्जा में कौन बदलेगा सोलर सेल दूसरा आपन बात करते हैं अपने किसकी लाउड स्पिकर्स है नगा जो अपने लाउड स्पिकर्स है या जो भी सपिकर है वो जैसे आप भी अपने घर पर अभी मेरी आवाज मॉबाइल में सुन रहे है अब वो किसकी help से सुन पा रहे हैं स्पिकर की help से लेकिन वो इस्पिकर चल कैसे रहा है तो वो इस्पिकर आपके mobile में जो battery लगी हुई है जिस battery को आपने charge किया था विदूत उडजा की साहिता से ठीक है अब वही battery क्या कर रही है दिरे दिरे खर्च हो रही है और इस्पिकर वगेरा जो उसके भाग है इस्क्रीन है वो सब उसको यूज कर रहे है तो लाउड़ी स्पिकर क्या कर रहा है कि जो विदूत उडजा उसे मिल रही है बैटरी से उसको यूज कर रहा है दवनी उडजा के अंदर convert करने में आप ऐसे समझ सकते हैं देखिए diagram थोड़ा सा बन यादा सेफ वाला mobile है माल लीजिए है ना अब इसको अपने चार्ज किया तो जब आपने इसको चार्ज किया तो आपने इसको देदी विदूत उरजा आपने इसको क्या दी विदूत उरजा देदी अब इस विदूत उरजा की साहिता से इसके साइड में माल लो यहाँ पर विदूद उरजा मिली इन स्पिकर्स को विदूद उरजा मिली अब ये बाहर क्या है ऐसे चिलनाना सुरू कर देते हैं जो आप मैरा सुन रहे हो ना ये बासर जो आपके पसू परिचर के साइस में आने वाला है वो सब आपको सुनाई दे रहा है अब ये सुनाई जो दे रहा है वो क्यों दे रहा है दमनी उर्जा की विज़ से ठीक है तो दमनी उर्जा तो सिधा सिधा याद रखना आप मैं इसी डाइग्राम को यहां पर रखा देता हूँ छोटा सा बना कर ठीक है तो अब मैं इसको लिखवा नहीं ऐसे याद कर लो, याद हो जाएगा भूद जैसा निकले ना, याद रख ले ना कि विदूत उर्जा को लेगा और दमनी उर्जा के रुप में बाहर निकलेगा, तीस तरह देखिए तीस तरह आपके पास में आ जाता है आपका ट्यूब लाइट्स क्या आ जाती है ट्यूब लाइट्स ट्यूब लाइट्स क्या करती है अरे ट्यूब लाइट क्या करती है विदूत उर्जा को लेती है और प्रकास उर्जा में बदल देती है तो लिखेंगे विदूत उर्जा को या विदूत उर्जा को प्रकास उर्जा में ठीक है विदूद उर्जा को किसमें बदलेगी प्रकास उर्जा में बदलती है फ्रहता पॉइंट अपने पास में आ जाता है डाइनेमो कौन आता है डाइनेमो अब ये डाइनेमो क्या होता है अभी बता दिया जाएगा पहले इसको लिख लीजिए डाइनोमो जो है वो क्या करता है यांतरिक उर्जा को मेकेनिकल एनरजी को यांतरिक उर्जा जो होती है उसको विदूत उर्जा में बदलता है किस में बदलता है विदूत उर्जा में बदलता है ठीक है देखे डाइनोमो क्या होता है बेसिकली चरके टाइप का होता है जो मात्मा कांदी जी का चरका था भारत देश के राश्पिता का जो चरका था उसी टाइप का एक डाइनेमो होता है और उसके अंदर क्या होता है कि जैसे जैसे आप इसे हातों से चरका गुमा देते तो उसमें कतती जाती थी लेकिन ऐसा ही डाइनमे होता है जिसके अंदर एक तरफ अगर आप ऐसे हातों से उसको गुमा रहे हो तो दूसरी तरफ जो बल्ब वगेरा लगा हुआ है मोटर से कनेक्ट आप जैसे जैसे उस मोटर को ऐसे हातों से गुमाते जा करता है विदूत उर्जा के अंदर कंवर्ट करता है यह डाइनमो का कोशन अक्सर एक्जाम में आता है याद रखना पांचवा आपका उप्रण आ जाता है विदूत बल्ब और विदूत बल्ब याद रखना अलग से सर्ट टूबलाइट क्यों नहीं याद करवाई तो फिर और विदूत बल्ब में क्या फरक बताता हो भी है ना डरो मत ठीक है देखिए विदूत बल्ब का मतलब है कि ये क्या करेगा विदूत उर्जा को लेता तो सही है है ना ये विदूत उर्जा तो लेगा ही लेकिन ये केवल और केवल विदूत उर्जा को प्रकास उर्जा मे भी बदलता है ये इसलिए याद रखना तो प्रकास विदुद उर्जा को उश्मा व प्रकास उर्जा में प्रकास उर्जा में समझ में आ गई बात तो ये जो आपका विदुद बल्ब है ये क्या करता है विदुद उर्जा को उस्मा उर्जा और प्रकास उर्जा दोनों में बदलता है आप अगर अपने घर पर अभी भी कोई बड़ा जो बल्ब आता था पहले जो चमकता था पीले कलर का है ना पूरा वैसे दिखता है एक्टम ट्रांस्पेरेंट था लेकिन जब चालू होता था तो पीले कलर की लाइट देता था उसको आप थोड़ी देर चालू करके रखना और फिर उसको हाथ देना बहुत जबरदस्ट गरम होता है वो जिसे अपन कहते हैं कि आइस्टिन मौदे ने जो है एडिसन नामक वेग्यानिक ने उस बल्ब को ढुंडा था तो वो जो है ऐस बहुत ज़्यादा होता है गरम इसलिए उसे कहता है कि उसमा और उसके अंदर प्रकास हुट जा दोनों है लेकिन जो वर्तमान में अभी जो LED बल्ब्स आते हैं या जो टिपलाइट्स आती है वो इतनी ज़्यादा गरम नहीं होती है इसलिए वो केवल प्रकास हुट जाया करता है तो ये रासाइनीक उर्जा को रासाइनीक उर्जा को विदूत उर्जा में बदलता है इसके बाद में नमबर सेवन पर अपने पास में आ जाता है सितार क्या आ जाता है सितार ना सितार जो होता है ना वो तब सितार क्या करता है तो ये यांत्रीक उर्जा को सितार क्या करता है यांत्रीक उर्जा को इसमें बदलता है तो धवनी उर्जा में, लिखेंगे, प्रेबाई यातों से अपन जब बजाते हैं सितार को तब क्या होता है, यांतरी कुर्जा दे रहे होते हैं, तो यांतरी कुर्जा को धवनी उर्जा में, ठीक, इसके बाद में नमबर एट अपने पास में आ जाता है, सितार के बाद में आपका पवन चक्की अभी मैंने बोला था ना राजस्तान में पवन उर्जा के भी स्कॉप है तो वो क्या करते हैं ये पवन चक्की होती है ये पवन चक्की क्या करती है जो पवन आ रही होती है जो गतीज उर्जा होती है पवन की उस गतीज उर्जा को गतीज उर्जा को किसमें बदलती है तो गतीज उर्जा को यांतरिक उर्जा के अंदर बदल देती है क्योंकि वो ऐसे से गुमने लगता है और वो जब गुमता है तो यांतरिक उर्जा मिल रही है फिर उसी यांतरिक उर्जा को हम विदुत उर्जा में बदलते हैं क्या होता है गतीज उर्जा को यांत्रिक उर्जा में तो कौन बदलेगा यांत्रिक उर्जा में ठीक है तो आपके गतीज उर्जा को यांत्रिक उर्जा में पवन चक्की फिर इस यांत्रिक उर्जा को गतीज उर्जा में कौन बन लेगा डाइनेमो ठीक है चलो पवन चक्की के बाद में next आपके आजाता है विदूत मोटर अब ये विदूत मोटर क्या करती है तो विदूत मोटर जो है वो विदूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलती है अरे अपने घर पर जैसे ही आप पानी की मोटर को चालू करते हो तो उसको आप क्या देते हो विदू तूरजा फिर वो विदू तूरजा क्या करती है मोटर को चालू करती है मोटर जैसे ही चालू होती है तो निचे जो पानी पड़ा हुआ था ओध में वो सीधा आपके उपर जितनी उपर टंकी होती है वहां तक पहुँच जाता है तो ये बताइए कि आप वो जो टंकी तक पानी गया उसको फोर्स मिलना यानि मेकनिकल एनरजी ने काम किया ठीक है तो वो किसकी एल्प से होता है उसी विदू तुर्जा को इसमें बदला जाता है यांत्री गुर्जा में कौन बदलता है मोटर लेकिन यांत्री गुर्जा को विदू तुर्जा में डाइनेमो ठीक है तो विदू तुर्जा को यांत्री गुर्जा में यांत्रीक पूर्जा में ये पॉइंट आपको याद रखना है इसके बाद में दसवा पॉइंट आपके पास में आ जाता है विदूत मोटर के बाद में मौम बत्ती मौम बत्ती तो देखी होगी आपने सबी ने और अक्सर बर्थडे पर आजकल ये लिए ट्रेंट चल रहा है कि एक और मौम बत्ती तो ना हो तो जैसे बर्थडे था एक साल पूरा हो गाई नहीं एहसा लगता है ना कहीं बार तो कहीं बार तो ऐसे बड़े लोग मना लेते कि ऐसा लगने लगता है कि अगर इस बंदे ने बर्थडे नहीं मनाया होता तो इसका एक साल भखवान बढ़ाते ही नहीं जैसे तो मौमबती में लिख लीजिए ये क्या करता है रासाइनिक उर्ज़ा जो होती है मौमबती किस से बनी होती है प्रकास और इसके साथ में किसमें बदलेगी उसमा उर्जा में ये बल्ब की तरह है तो प्रकास व उसमा उर्जा में किलियर चलिए इसके बाद 11 आप पॉइंट लिखेंगे मौमबत्ती के बाद में आ जाएगा आपका माइक्रो फॉन कौन आ जाएगा माइक्रोफोन अब ये माइक्रोफोन क्या करता है तो माइक्रोफोन जो है वो दवनी उर्जा को जैसे ये देखो ये लगा हुआ है मेरे पास माइक्रोफोन अब मैं इसको दवनी उर्जा दे रहा हूँ इस दवनी उर्जा को ये क्या कर रहा है विदूद उर्जा में convert करके laptop में दे रहा है फिर laptop से आप तक पहुच रही है या आवाज तो ये क्या कर रहा है दवनी उर्जा को विदूद उर्जा में बदलता है या फिर आपने जो aeroplane के अंदर pilots वगरा लगा करके लगते हैं ना इदर लगा करके वो hello hello बोलते रहते हैं फिर बताते हैं कि हम यहाँ पहुच गए वो पहुच गए तो वो जो होते है वो microphone सी होते है basically ठीक तो दवनी उर्जा को विदूद उर्जा में विदूद उर्जा में ठीक है चलिए इसके बाद बारवा पॉइंट अपने पास में आ जाता है और यह last है विदूद हीटर विदूद हीटर अब यह विदूद हीटर क्या करता है तो विदूद हीटर जो है वो विदूद उर्जा को लेकर के उश्मिय उर्जा में कनवर्ट करता है समझ में आ गई बात तो ये है अपने कुछ उपकरण जो क्या करेंगे एक उर्जा के रूप को अन्य उर्जा के रूप में कन्वर्ट करते हैं तोटल ये मैंने बारा अलग-अलग उपकरण लिखवाए हैं जिन से related exam में questions आते रहते हैं एक बार पुलह इने पढ़ेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे ठीक है देखिए solar cell क्या करेगा solar उर्जा को विदूत उर्जा में बदलेगा loud speaker क्या करेंगे विदूत उर्जा को इसमें बदलेंगे दवनी उर्जा में आपका ट्यूब लाइट क्या करेगी विदूत उर्जा को प्रकास उर्जा में बदलेंगे डाइनोमो क्या करेगा यांतरिक उर्जा को विदूत उर्जा में बदलेगा आपका विदूत बल्ब विदूत उर्जा को उसमा और प्रकास उर्जा में बदलेगा आप इसकिन शॉट ले सकते हैं इसके बाद मैं अब आगे बढ़ेंगे आइ तिंक ले लिया होगा इसकिन शॉट इतना समय तो प्रयाप्त होता है फिर ज्यादा लंबी क्लास हो जाती है विदूत सेल क्या करेगा पवन चकी गतीज उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलती है विदूत मोटर विदूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में मौमबत्ती रासाइनिक उर्जा को आपके प्रकास और उस्मा उर्जा में बदलती है माइक्रोफोन क्या करता है तवनी उर्जा को विदूत उर्जा में बदलता है और विदूत हीटर क्या करता है विदूत उर्जा को कुश्मिय उर्जा के अंदर कनवर्ट करता है ठीक है दोस्तों तो आज की क्लास को मैं यहीं तक रखने का सोच रहा हूँ और आज का जो क्लास है वो आप सबी लोगों क ये class पसंद आई हो प्लीज जादा से जादा विद्यारतियों तक share करने का प्रयास करिएगा आप सभी लोगों को जो है निसूल को रूप से पढ़ाने का जो मेरा प्रयास है वो तब ही सार्थक है जब आप इसे जादा से जादा विद्यारतियों तक पहुचा सकेंगे तो love you all of you, please take care and please share with your friends जै हिंद, जै भारत, मिलते है अगली class में आज की दो लाइने यही कहना चाऊँगा कि लाख दलदल हो, हाथ जमाए रखना हाथ खाली ही सही, उपर उठाए रखना कौन कहता है चलनी में पानी नहीं टिकता अरे पानी को बर्फ बनने तक होशला बनाए रखना जै इन, जै भारत